दोस्तों, कपास की खेती में कीटों का अटैक बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। जैसे कि एक तो बारिश का समय होता है तो वाइट फ्लाई है, थ्रिप्स है या फिर गुलाबी सुंडी का अटैक बहुत ज़्यादा होता है, pink bollworm का अटैक अगर ज़्यादा हो गया तो फिर इसे कंट्रोल करना भी मुश्किल होता है। तो आज की वीडियो में कपास की खेती पे डिटेल से डिस्कस करूंगी। इंसेक्ट का अटैक अगर कम है तो आपको क्या करना चाहिए, कम खर्चे में लंबे समय तक आप रिजल्ट, अच्छा रिजल्ट कैसे ले सकते हैं। अगर अटैक बहुत ज़्यादा हो चुका है तो बहुत ही इम्पोर्टेंट टिप मैं आपसे शेयर करूंगी। आप किसी भी खेती में इस टिप को अपना करके कितने भी ज़्यादा अगर कीटों का अटैक है उन्हें बहुत आसानी से कंट्रोल कर पाएंगे। अगर दोस्तों आप कपास की खेती कर रहे हैं, ये वीडियो आपको बिना स्किप किए कंप्लीट जरूर देखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी शेयर करूंगी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anita Singh, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इसी तरीके की नॉलेजफुल जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों कपास में अगर गुलाबी सुंडी का अटैक या फिर आप pink bollworm का अटैक शुरुआती स्टेज में देख रहे हैं, अभी अटैक हुआ ही है, तो फिर बेस्ट है कि आप Emamectin Benzoate 5% SG फॉर्म में आता है, ग्रेनुअल फॉर्म में आता है, इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारी कंपनियों का आता है, जैसे कि सिंजेंटा का proclaim नाम से आता है या dhanuka का इम्बोस आता है, EM-1 नाम से आता है, तो इसका इस्तेमाल कर लीजिए। कॉन्टेक्ट प्लस स्टमक एक्शन आता है, ये नॉन सिस्टमिक कीटनाशक आता है। परफेक्ट डोज इसकी आपको लेनी है, एक एकड़ के लिए 100 ग्राम 200 लीटर पानी में मिक्स करके आप स्प्रे करना होता है। आधा ग्राम पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके आप अपनी फसलों में स्प्रे करें। तो ये बहुत ही इफेक्टिव है, जैसे कि pink bollworm है, अमेरिकन सुंडी है या फिर स्टेम बोरर, फ्रूट बोरर, सभी प्रकार की फसलों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आसानी से हर कहीं पे अवेलेबल हो जाता है, तो ये बहुत ही इफेक्टिव है। आप Emamectin Benzoate का इस्तेमाल कर सकते हैं। सेकंड दोस्तों कि जैसे अभी आप कपास की खेती में रस चूसने वाले कीटों का भी अटैक देख रहे हैं, साथ साथ में व्हाइट फ्लाई है, थ्रिप्स है या अन्य किसी भी टाइप के कीट हैं, तो इन सबको कंट्रोल करते हुए आप सुंडी को भी कंट्रोल करना चाह रहे हैं। शुरुआती स्टेज है तो क्विनालफॉस 25% EC फॉर्म में आता है, ये सिंजेंटा का एकलक्स नाम से भी आता है और बायोस्टेड का क्रश नाम से आता है, तो आप इनमें से किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 2 एम एल पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके अपनी फसलों में स्प्रे कीजिए। ये भी कॉन्टेक्ट प्लस स्टमक एक्शन इसमें आता है, नॉन सिस्टमिक कीटनाशक है, बट रिजल्ट इसका बहुत अच्छा देखने को मिलता है। थर्ड दोस्तों की अटैक बहुत ज़्यादा हो चुका है, तो ऐसी सिचुएशन में आपको सिस्टमिक प्लस कॉन्टैक्ट कॉम्बिनेशन वाले insecticide का इस्तेमाल करना चाहिए और नए जो कीटनाशक आते हैं मार्केट में इनका इस्तेमाल करते हैं तो रिजल्ट ज़्यादा अच्छा देखने को मिलता है। अभी सिंजेंटा का जैसे नया आया है minecto xtra, उसका आप इस्तेमाल कीजिए। स्टेम बोरर है, pink bollworm है, लीफ फोल्डर है, इनको बहुत इफेक्टिव रूप से कंट्रोल करता है। टेक्निकल कंटेंट आता है उसमें साइएंट्रानिलिप्रोल 16.9 परसेंट प्लस ल्यूफेनोरोन भी 16.9 परसेंट आता है। इसकी परफेक्ट डोज होती है 20 एम एल दो लीटर पानी में मिक्स करके आपको स्प्रे करना होता है। सिर्फ 10 एम एल सौ लीटर पानी में मिक्स करेंगे, 20 एम एल की जो बोतल आती है वो एक एकड़ के लिए सफिशियंट होती है। इसकी प्राइस भी ज़्यादा नहीं है और सेम इस कॉम्बिनेशन का अभी अलग अलग तो है, लेकिन सेम कॉम्बिनेशन का कोई भी कीटनाशक मार्केट में अवेलेबल नहीं है। तो अगर ये आपको मिल जाए तो इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। प्राइस है इसकी 20 एम एल की जो प्राइस रहेगी वो है साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये, तो खर्चा भी ज़्यादा नहीं हुआ, रिजल्ट अच्छा देखने को मिल जाएगा। और नेक्स्ट आप यूज कर सकते हैं दोस्तों, जैसे कि आप रस चूसने वाले और चबाने वाले सभी प्रकार के कीटों का लट का अटैक देख रहे हैं, वाइट फ्लाई है, थ्रिप्स है, उनके साथ साथ में pink bollworm है और साथ में माइट्स का भी अटैक देख रहे हैं या लीफ माइनर को भी साथ में कंट्रोल करना है, तब आप यूज कर सकते हैं सुमिटोमो कंपनी का सुमी प्रेमपट, जिसमें टेक्निकल कंटेंट आता है पायरीफ्रॉक्सीफेन प्लस फेनप्रामेथ्रिन, इन दो का कॉम्बिनेशन आता है, इसी फॉर्म में लिक्विड फॉर्म में ये आता है। और पायरीफ्रॉक्सीफेन है ये इंसेक्ट ग्रोथ रेगुलेटर होता है, कॉन्टेक्ट स्टमक एक्शन आता है, लेकिन ये लीफ माइनर को भी कंट्रोल कर लेता है क्योंकि ये ट्रांसलेमिनार एक्शन भी आता है, तो ये बहुत ही इफेक्टिव है। साथ ही फेनप्रापैथ्रिन जो कि सिस्टमिक कीटनाशक है, तो इस तरीके से इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब लास्ट में सबसे जो इम्पोर्टेंट टिप मैं आपके साथ में शेयर करना चाहती हूँ वो है दोस्तों कि pink bollworm का अटैक अगर ज़्यादा हो जाता है या किसी भी टाइप के कीटों का लट का अटैक ज़्यादा होता है, उस सिचुएशन में आपको कम खर्च में अच्छे से अच्छा रिजल्ट चाहिए तो आपको किसी भी कीटनाशक के इस्तेमाल से पहले यूज करना है नीम ऑयल। नीम ऑयल का आप स्प्रे कर लीजिए, जैसे 1500 ppm का आता है, 3000 ppm या 10000 ppm, कोई सा भी आप ले लीजिए। 2 ml से 3 ml पर लीटर पानी के हिसाब से घोल तैयार करके फसलों में स्प्रे कीजिए। इसके इस्तेमाल से इसका स्प्रे करेंगे तो सिर्फ वो खाना खाना बंद कर देते हैं, क्योंकि ये होता है कड़वा, तो इंसेक्ट कड़वा जो टेस्ट आएगा तो इंसेक्ट खाना खाना बंद कर देंगे, जिससे कि वो वीक हो जाते हैं। तीन दिन बाद में जैसे नीम ऑयल का आप स्प्रे किया, उसके तीसरे दिन शाम को या चौथे दिन मॉर्निंग में आप स्प्रे कीजिए, फोर्थ डे मॉर्निंग में स्प्रे कर लीजिए। किसी भी हल्के से हल्के कीटनाशक का भी आप स्प्रे करेंगे, सभी प्रकार के जो आपसे कंट्रोल नहीं हो रहे, अच्छे से अच्छे महंगे से महंगे कीटनाशक से भी कंट्रोल नहीं हो रहे, इस टिप को आप अपना करके अच्छे से अच्छा रिजल्ट अपनी क्रॉप में ले सकते हैं। और ये kapas ki kheti में नहीं, आप सब्जी वर्गीय खेती है या फिर किसी भी टाइप की बागवानी में अभी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले नीम ऑयल का स्प्रे कीजिए, उसके तीन दिन बाद में या फोर्थ डे आप कर सकते हैं, किसी भी कीटनाशक का स्प्रे कीजिए, बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। दोस्तों kapas ki kheti में अभी आपकी किस टाइप की समस्या है और किस स्टेज पे आपकी क्रॉप है, comment करके आप मुझे ज़रूर बताइए, ताकि उसी तरीके के डिटेल वीडियो आगे मैं लाती रहूँगी। जानकारी अच्छी लगी है वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।